आज हम लोग algebraic Equation से कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। आज हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 से सॉल्व करेंगे और इससे पहले का जो क्वेश्चन है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देर न करते हुए क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए। तो देखिए क्वेश्चन में दिया गया है पहली संख्या तथा दूसरी संख्या के 3 गुना का योगफल जो है 14 है। यदि पहली संख्या का 3 गुना दूसरी संख्या के 4 गुने से 3 अधिक हो तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। पहले हम इसका बेसिक बताते हैं फिर इसका ट्रिक बताएंगे। तो जैसे क्वेश्चन में बोला गया वैसे करना है। पहली संख्या दूसरी संख्या के 3 गुना का योगफल जो है 14 है, तो पहली संख्या हम x मानते हैं, दूसरी संख्या y मानते हैं। और बोला गया है पहली संख्या दूसरी संख्या के 3 गुने, तो दूसरा संख्या ये है, इसका 3 गुना कर दीजिए, मतलब 3 से गुना कर दीजिए, का योगफल जो है 14 है, तो दोनों को ऐड करके 14 बोला गया है। यदि पहली संख्या का 3 गुना, पहली संख्या x है, इसका 3 गुना मतलब 3x, दूसरी संख्या के 4 गुना, तो दूसरा संख्या y है, इसका 4 गुना मतलब 4y से 3 अधिक हो, तो जब भी अधिक कम ये इसका बात किया जाएगा तो इसका मतलब क्या है, डिफरेंस का बात किया जा रहा है। ठीक है, डिफरेंस मतलब माइनस, और माइनस करके कितना है तो 3 अधिक है। क्लियर है, तो दोनों संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोनों संख्या हम लोग क्या माने हैं, x और y, तो जो x और y का वैल्यू होगा वही हम लोग का आंसर होगा। अब सॉल्व करते हैं, तो बहुत ही सिंपल सा है। ठीक है, तो इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, दोनों को इक्वल कर लेते हैं। मतलब हम अगर x का वैल्यू निकालना चाहे, ठीक है, तो क्या करेंगे, y को काटेंगे, अगर y का निकालना चाहे तो x को काटेंगे। क्लियर है, तो हम पहले y का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो क्या करेंगे, 3 से ही दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, 3 को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये 3 बन जाएगा, और यहाँ पे x का वैल्यू क्या है, वो कुछ नहीं मतलब 1 है, तो 1 से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो 3 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, three x plus three into three कितना हो जाएगा, नाइन वाई, फिर फोर्टीन थ्री जा, ठीक है, 42 हो जाएगा। अब 1 से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रह जाएगा, मतलब three x minus four y is equal to three. अब देखिए ये कट जाएगा, अगर साइन चेंज कर देते हैं, यहाँ प्लस है तो माइनस हो गया, माइनस है तो प्लस हो गया, यहाँ प्लस है तो माइनस हो गया। अब माइनस प्लस कट जाता है। क्लियर, अब देखिए प्लस नाइन वाई और प्लस फोर वाई तो क्या हो जाएगा, प्लस थर्टीन वाई, और प्लस का साइन देने का जरूरत नहीं है। अब इसे इसको माइनस करेंगे तो हम लोग का होगा 39। अब y is equal to हो जाएगा, इधर से डिवाइड हो जाएगा तो 3 हो जाएगा। तो y का वैल्यू हम लोग को निकल के आ गया। अब x का वैल्यू हम लोग इजीली निकाल सकते हैं, या तो इसमें पुट करके, या तो इसमें, या तो इसमें, या तो इसमें, आपका जिसमें मन करे उसमें पुट करिए। क्लियर है, तो y का वैल्यू हम जो छोटा लगेगा उसमें पुट करेंगे, तो ये वाला छोटा लग रहा है तो इसमें पुट कर देते हैं, तो 3 है, 3 इंटू थ्री हो जाएगा। देखिए अब पुट करते हैं, लिख के ही पुट कर देते हैं, ये हमको दिया गया है, ठीक है, 14 है। अब y का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे 3, तो ये कितना हो जाएगा, 3 थ्री जा 9। अब इधर 9 क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो x is equal to fourteen minus nine हो जाएगा, तो इससे घटाएंगे तो 5 होगा, तो x का वैल्यू 5 और y का वैल्यू 9। क्लियर है, ये हम लोग का आंसर हो गया। अब इसके ट्रिक बताते हैं।
तो देखिए इसका ट्रिक, तो ट्रिक बहुत ही सिंपल है, क्लियर है। ट्रिक में हम लोग क्या करेंगे, ऑप्शन पुटिंग करेंगे। तो इसमें ऑप्शन तो दिया गया नहीं है, क्लियर है, तो हम लोग खुद से ऑप्शन ले लेंगे, मतलब जो आंसर आया उसको हम ऑप्शन के तौर पर ले लेते हैं। तो एक्स आया था फाइव और वाई आया था थ्री, क्लियर है। अब ये मत बोलिए कि एक्स ही हम पहले क्यों लिखे, क्योंकि पहली संख्या को हम लोग एक्स माने थे, क्लियर है, और दूसरी संख्या को हम लोग वाई माने थे, तो वाई का वैल्यू थ्री आया था और एक्स का वैल्यू फाइव। ऑप्शन में आपको थ्री और फाइव भी देखने को मिलेगा, आपको बस पुटिंग करना है। कैसे पुट करना है हम वो तरीका सिखा देते हैं। तो दोनों संख्या कौन सी है पूछा गया है, तो हम मान लेते हैं दोनों संख्या ये है, ऑप्शन से आपको मिल जाएगा ये, क्लियर। अब पुट करना है, देखिए जैसा बोला गया उसे मैच करिए। पहली संख्या दूसरी संख्या के तीन गुने का योगफल जो है चौदह है, तो पहली संख्या ये है और दूसरी संख्या का तीन गुना, मतलब इसका तीन गुना, तो पहला संख्या ये है और इसका तीन गुना, तो तीन थ्री जा थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा। अब दोनों का योगफल जो है फोर्टीन है बोला गया है, तो ऐड करेंगे तो फोर्टीन हो रहा है, तो कंडीशन लागू हो जा रहा है यहाँ तक। अब आगे भी मिला लेंगे, यदि पहली संख्या का तीन गुना, पहला संख्या ये है, इसका तीन गुना करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा। दूसरी संख्या के चार गुने, तो दूसरा संख्या ये है, इसका चार गुना करेंगे तो तीन चौके बारह हो जाएगा। से तीन अधिक है, तो देखेंगे अधिक और कम का जब भी बोलता है तो डिफरेंस देखेंगे, ठीक है। तो इसे देखिए तीन अधिक है, तो देखने से भी पता चल रहा है कि ये तीन अधिक है, ये बारह है, ये पंद्रह है, तीन अधिक हो रहा है, क्लियर है। तो कंडीशन मैच कर रहा है, इसका मतलब क्या ये आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन पुटिंग से ये फास्ट सॉल्व हो सकता है, क्लियर। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें दिया गया x is equal to two, y is equal to three और z is equal to minus one, clear. तो नीचे दिए गए व्यंजक का मान क्या होगा, मतलब ये जो दिया गया है इसका वैल्यू हमको फाइंड करना है। तो x का वैल्यू दिया हुआ ही है, y का भी है और z का भी है, बस पुट करना है और आंसर आएगा, ठीक है। तो देखिए टू है इंटू में एक्स स्क्वायर, तो x का वैल्यू टू है तो टू का स्क्वायर हो जाएगा, फिर प्लस है तो प्लस, एक्स इंटू वाई है तो टू इंटू थ्री हो जाएगा, मतलब डायरेक्ट हम सिक्स लिख सकते हैं। फिर प्लस जेड, तो जेड के जगह पे माइनस वन है तो माइनस वन कर देंगे, क्लियर है। एक्स इंटू वाई है ये, इसीलिए सिक्स हो गया, टू थ्री या सिक्स। अब देखिए डिवाइड करेंगे हम लोग एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर मतलब क्या, टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, इंटू वाई, तो वाई है थ्री, फिर इंटू में जेड, तो जेड क्या है माइनस वन है। अब इसको सॉल्व करने से ही आंसर आएगा, तो सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करेंगे तो देखिए टू का स्क्वायर फोर और इंटू टू एट हो जाएगा, प्लस सिक्स और प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ये वन है। अब यहाँ पे हो जाएगा फोर थ्री या ट्वेल्व इंटू वन, तो ट्वेल्व ही होगा लेकिन माइनस में होगा, क्लियर है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एट और सिक्स थर्टी फोर्टीन, फोर्टीन में से वन जाएगा तो थर्टीन बाय माइनस ट्वेल्व है, तो नीचे में माइनस कभी नहीं रहता है, तो ये क्या होगा ऊपर में आ जाएगा, क्लियर है। नीचे में माइनस अगर रहा भी तो इसको हम लोग क्या करेंगे ऊपर में दे देंगे और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल था। अब आगे क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, बहुत ही सिंपल है। इसमें दिया गया है यदि x two x plus y is equal to fifteen, two y plus z is equal to twenty five तथा two z plus x is equal to twenty six, तो जेड का मान क्या होगा। बहुत ही सिंपल है, हमको जेड का वैल्यू निकालना है। तो पहले दिया गया है उसको देख लेते हैं। तो two x plus y is equal to fifteen ये हमको दिया गया है, और दिया गया है two y plus z is equal to twenty five, फिर है two z plus x is equal to twenty six, ये हमको दिया गया है और जेड का वैल्यू पूछा गया है। तो क्या करना है आपको, सबको जेड में कन्वर्ट करना है। क्लियर है, हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो इसको लिख लेते हैं पहले two x plus y is equal to fifteen. और याद रखना है, माइंड में इतना ही याद रखना है कि एक ब-, ए, मतलब तीन जो है, एक को हम लोग एक बार ही यूज़ कर सकते हैं, मतलब इसका ही हम लोग यूज़ यहाँ पे कर लिए, अब इसको दोबारा यूज़ नहीं करेंगे। क्लियर, अब यहाँ पे देखेंगे हम लोग को जेड में कन्वर्ट करना है सबको, इसको तो यूज़ कर लिए। अब यहाँ पे जेड में इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो देखिए यहाँ पे हमको जेड में चाहिए सब कुछ, तो यहाँ पे टू एक्स है तो एक्स को हमको जेड बना देना है, तो टू, यहाँ पे एक्स तो दिख नहीं रहा है। क्लियर है, यहाँ पे एक्स है लेकिन यहाँ पे एक्स नहीं है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो एक्स है, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू निकलेगा, कितना निकलेगा, twenty six minus two z, ये हो जाएगा। तो एक्स के जगह पर हम लोग ये रखेंगे, तो मल्टीप्लाई में है इसलिए ब्रैकेट में आ जाएगा twenty six minus two z. अब एक से ज़्यादा होता है तो ब्रैकेट में हम लोग दे देते हैं, अब प्लस है तो प्लस। अब वाई का वैल्यू भी हमको क्या करना है, जेड में कन्वर्ट करके लिखना है, तो two y is equal to twenty five minus z हो जाएगा ये, लेकिन हमको वाई चाहिए, टू वाई नहीं चाहिए, तो वाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, twenty five minus z by two. Clear, तो वाई के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, twenty five minus z by two is equal to fifteen. अब देखिए सब जेड में कन्वर्ट हो गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो हम लोग को जेड का वैल्यू ही निकल के आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा हम लोग का fifty two minus four z plus twenty five minus z by two is equal to fifteen. अब यहाँ पे कुछ नहीं मतलब वन हम कर लेते हैं, नीचे में कुछ नहीं मतलब वन रहेगा ही। अभी वन और टू का एलसीएम निकलेगा तो टू हो जाएगा। अब टू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, टू से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो one hundred four minus eight z plus twenty five minus z is equal to fifteen. ठीक है, ये जेड है, देखिए जेड और टू एक ही तरह का आपको देखने में लग रहा होगा। ठीक है, तो हम बोल ही रहे हैं कहाँ पे जेड है कहाँ पे टू है, तो वर्ड्स पे भी ध्यान देना है। अब कैलकुलेशन करेंगे तो माइनस एट जेड और माइनस जेड तो हो जाएगा माइनस नाइन जेड, और प्लस में ये एक सौ चार है और यहाँ पे पच्चीस है तो हो जाएगा आपका एक सौ उनतीस इज इक्वल टू, ये इधर जाएगा तो हो जाएगा मल्टीपल में तो थर्टी हो जाएगा। अब जेड को एक ही साइड रखते हैं, मतलब minus nine z is equal to thirty minus one twenty nine हो जाएगा। अब सॉल्व करेंगे तो minus nine z is equal to ninety nine हो जाएगा, इस इसको माइनस करेंगे तो माइनस में होगा, ठीक है, क्योंकि बड़ा का साइन ये है। अब माइनस से माइनस कैंसिल, तो z is equal to nine का टेबल में ये इलेवन बार में कट जाएगा, तो जेड का वैल्यू इलेवन आया, और ये तो फाइंड करना था। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के जैसे ही, लेकिन उसमें जेड का वैल्यू फाइंड करना था, लेकिन इसमें दो दो को वैल्यू फाइंड करना है, एक्स और वाई का मान, ठीक है, मतलब दोनों का वैल्यू निकालना है। तो देखिए यहाँ पे दिया गया है x plus y plus z is equal to six, और दिया गया है two x plus y minus z is equal to seven, और आगे दिया गया है three x plus three y minus two z is equal to thirteen, ये हमको दिया गया है और फाइंड करना है एक्स और वाई का। तो देखिए इसमें तीन दिन को दिया गया है, लेकिन उसमें क्या था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दो दो को दिया गया था, मतलब एक्स और वाई दिया गया था, फिर वाई जेड और जेड एक्स ऐसे करके कुछ था, ठीक है। तो देखिए एक ही जैसा है, यहाँ पे एक्स वाई जेड है, यहाँ पे भी देखिए एक्स वाई जेड है, क्लियर। तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, यहाँ पे सामने में लिख देंगे टू एक्स प्लस वाई और minus z is equal to six. और यहाँ पे बोला गया है एक्स और वाई का वैल्यू फाइंड करने, तो इसका मतलब क्या करेंगे हम लोग जेड को काटेंगे, जेड को अगर काट देंगे तो हम लोग का एक्स और वाई का निकल के आएगा। माइंड में इतना ही चलना चाहिए, ठीक है, कि हमको जेड को काटना है। तो देखिए इसको यहाँ पे लिख दिए, तो ये देखिए जेड है और यहाँ पे भी जेड है, इसीलिए डायरेक्टली इसको उठा के लिख दिए। अब देखिए प्लस है, ये माइनस में है तो कट जाएगा। अब बाकी सबको ये कर लेते हैं, यहाँ पे सेवन है तो ये सेवन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए टू एक्स और एक्स हो जाएगा three x plus two y is equal to thirteen. अब इसको और इसको काटेंगे, मतलब जेड को हमको काटना है, क्लियर, इसके कैलकुलेशन कर ली। अब जेड को काटनेंगे तो देखिए यहाँ पे टू जेड है और यहाँ पे जेड है, तो इसको क्या करेंगे हम लोग को टू कर देना है, ठीक है। तो इसको टू करेंगे तो टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो पूरा टर्म को ही हम टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, मतलब इस साइड को भी टू से और इस साइड को भी टू से मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू या फोर एक्स हो जाएगा, प्लस टू इंटू वाई हो जाएगा टू वाई, माइनस में two into z two z, और इसको भी टू से टू फोर टू फोर सेवन या फोर्टीन। अब इसको यहाँ पे लिखेंगे, जैसे इसको सॉल्व किए थे, इसको लिख के काटे थे, उस तरीके से इसको करेंगे तो एक कटने वाला है, ठीक है। तो three x plus three y इसको लिख दे रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे minus two z is equal to thirteen. अब देखिए यहाँ पे भी कटेगा, ये कट जाएगा, सॉरी यहाँ माइनस माइनस है, अभी नहीं कटेगा, ये साइन चेंज करने से ही कट जाएगा, माइनस से प्लस कर दिए कट जाएगा, लेकिन यहाँ माइनस प्लस था तो साइन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ा, तो इस बात पे भी ध्यान देना है। तो ये माइनस माइनस हो जाएगा, ठीक है, प्लस है तो माइनस, प्लस है तो माइनस, और माइनस है तो प्लस, उसी तरीके से यहाँ प्लस है तो माइनस कर दिए। अब इसे इसको घटाएंगे तो फोर एक्स से थ्री एक्स जाएगा तो एक्स बचेगा, फिर यहाँ पे माइनस है थ्री वाई और प्लस टू वाई है तो माइनस वाई हो जाएगा, इज इक्वल टू ये तो कट गया। अब फोर्टीन से थर्टीन जाएगा तो वन बचेगा। तो ये देखिए अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ये वाला और ये वाला को सॉल्व करेंगे तो एक्स और वाई का वैल्यू हम लोग को निकल के आ जाएगा। अब सॉल्व कर लेते हैं, तो दोनों को एक साथ रखते हैं, three x plus two y is equal to thirteen. अब यहाँ पे देखिए हम एक्स अगर निकालना चाहेंगे तो एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि अब थ्री एक्स है और यहाँ पे एक्स है, तो इसको थ्री से अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो एक्स ये वाला कट जाएगा और वाई का वैल्यू निकल के आ जाएगा। तो मल्टीप्लाई यहीं पे कर देते हैं, तो एक्स से मल्टी थ्री से मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है, इस साइड भी थ्री से मल्टीप्लाई, मतलब ये पूरा टर्म को थ्री से मल्टीप्लाई और इधर भी थ्री से मल्टीप्लाई, तो थ्री इंटू एक्स हो जाएगा थ्री एक्स, फिर माइनस है तो minus three into y three y minus three into one three. Directly ऐसे हम लोग थोड़ा सा स्टेप बाउंस करेंगे।
अब देखिए क्या होगा, यहाँ प्लस है, इसमें भी प्लस तो नहीं कटेगा, इसीलिए माइनस कर देंगे, साइन चेंज कर देंगे हम लोग। अब ये कट जाएगा तो कितना हो जाएगा, five y is equal to ten. अब y is equal to two हो जाएगा, तो y का वैल्यू निकल के आ गया। अब x का वैल्यू निकालना ईजी है, जहाँ पे हमको छोटा दिख रहा है उसमें हम x का वैल्यू पुट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए छोटा दिख रहा है x और y, क्लियर है। अब ये सब मतलब मत रखिए कि इसमें पुट करेंगे तो नहीं निकलेगा, क्लियर है, क्योंकि इसमें z भी है, हमको x और y वाले टर्म में ही पुट करना है। तो देखिए एक्स वाई इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो ये तीनों में से कहीं भी पुट करेंगे तो निकल के आ जाएगा। तो इसमें हम पुट करते हैं, तो y की जगह पे टू रखेंगे, तो x minus y is equal to one है, x minus y is equal to one, तो x is equal to क्या हो जाएगा, minus two is equal to one. अब x is equal to की इधर जाएगा तो ऐड हो जाएगा तो थ्री, तो x का वैल्यू थ्री और y का वैल्यू टू, यही तो फाइंड करना था, ये हम लोग का आंसर हो गया। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इसमें दिया गया कुछ लड़कों तथा लड़कियों के समूह में पंद्रह लड़कियां चली गई, उसके बाद प्रत्येक लड़की के लिए दो लड़के रह जाते हैं, इसके बाद भी पैंतालीस लड़के चले गए और प्रत्येक लड़के के लिए पांच लड़कियां रह जाती हैं। तो लड़कियों की प्रारंभिक संख्या ज्ञात करें। तो बहुत ही सिंपल है, इसमें हमको क्या करना है, लड़का और लड़की का संख्या हम लोग कुछ मान लेंगे। तो लड़का हम एक्स मानते हैं और लड़की हम वाई मानते हैं, इसको माइंड में रखिएगा, ये लड़का है और ये लड़की है। अब देखिए कुछ लड़का और लड़कियों के एक समूह में पंद्रह लड़कियां चली गई, तो ये लड़की है पंद्रह चल गई तो पंद्रह क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो पंद्रह कम कर देते हैं। उसके बाद भी प्रत्येक लड़की के लिए दो लड़के रह जाते हैं। अब बताइए प्रत्येक लड़की मतलब क्या, एक लड़की के लिए अगर दो लड़का रहेगा, क्लियर, तो इतना लड़की जो बची है इसके लिए कितना रहेगा, तो दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्लियर। अब ये जितना लड़का है उसके इक्वल हो जाएगा, इसी लड़का को ना इसमें बांटा, क्लियर। अब इसको सॉल्व करेंगे तो एक इक्वेशन निकलेगा, तो एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू वाई माइनस थर्टी। इतना ही अभी रहने देते हैं, एक्स का वैल्यू निकाल के छोड़ देते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। उसके बाद पैंतालीस लड़के चले गए, तो लड़का था एक्स और लड़की था वाई, और इसमें से पंद्रह लड़की चल गई थी, यही था। अब क्या हुआ था, उसके बाद भी पंद्रह पैंतालीस लड़के चले गए, तो पैंतालीस लड़के अगर चले गए तो एक्स माइनस फोर्टी फाइव हो जाएगा, क्योंकि लड़का अब घट रहा है। तब प्रत्येक लड़की के लिए पांच लड़कियां रह जाती है, प्रत्येक लड़के के लिए पांच लड़कियां रह जाती है, तो इतना लड़का है तो इतना इंटू फाइव हो जाएगा, क्लियर है, और ये इक्वल होगा उतना लड़की का। अब इसको सॉल्व अगर करेंगे तो देखिए इस साइड में y है तो इसको भी हमको y में कन्वर्ट कर देना है, या फिर इधर x है तो इसको भी हम लोग को x में कन्वर्ट कर देना है। तो जैसे कर सकते हैं, तो हम x को ही y कन्वर्ट कर देते हैं। तो फाइव इंटू एक्स का जगह पे हम लोग इतना वैल्यू रख सकते हैं, क्योंकि x इज इक्वल टू ये है, तो x के जगह पे हम लोग रख देंगे टू वाई माइनस थर्टी और माइनस में फोर्टी फाइव है ही, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा वाई माइनस फिफ्टीन। अब सॉल्व करेंगे तो हम लोग का निकल के आ जाएगा y का वैल्यू, और y क्या है, लड़कियों की प्रारंभिक संख्या क्या थी, तो x लड़का था और y लड़की, तो जो y का वैल्यू होगा वही लड़कियों की संख्या हो जाएगा। अब इसको सॉल्व अगर करेंगे तो एक स्टेप बढ़ा लेते हैं हम, हो जाएगा टू वाई माइनस, इसको इसको ऐड कर, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ऐड हो जाएगा, तो फाइव और इधर से कितना होगा फोर थ्री सेवन और वाई माइनस फिफ्टीन।
अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव टू जा ten y minus seventy five into five, seventy five into five अगर करना पड़ेगा तो हो जाएगा हम लोग को three seventy five is equal to y minus fifteen. अब वाई वाले को एक साइड कर लेते हैं तो टेन एक्स, टेन वाई है, इधर आएगा तो घट जाएगा तो नाइन वाई हो जाएगा। उसी तरीके से माइनस फिफ्टीन है, इधर ये जाएगा, ठीक है, तो ये घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, घट जाएगा, हो जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी। अब वाई का टेबल, मतलब नाइन का टेबल में ये कट जाएगा फोर्टी बार में, तो वाई का वैल्यू कितना आया फोर्टी, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। अब आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन से फिर स्टार्ट हो गया और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो ये सब इस क्वेश्चन को आप लोग फिर क्वेश्चन को खुद से ट्राई करिएगा, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट जरूर करिएगा ताकि हमको भी पता चलना चाहिए कि आप लोगों को वीडियो कितना हद तक समझ में आ रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.